दोस्तों, हाल ही में मैंने old नामक मूवी देखा है जिसे M night Shyamalan direct करे हैं। मूवी है जिसका कॉन्सेप्ट बहुत यूनिक है। IMDb पे old को मिले हैं 5.8 स्टार्स आउट ऑफ 10 और रॉटन टोमेटोज पे it's 50% fresh. तो आज की वीडियो में हम old फिल्म की कहानी को जानते हुए इसके एंडिंग को डिस्कस करेंगे। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म के शुरुआत में हम कापा फैमिली को देख पाते हैं जो कि वेकेशन के लिए अनामिका रिजॉर्ट जा रहे थे। इस परिवार में चार लोग हैं जहां पिता का नाम है गाय, मां का नाम है प्रिस्का, बेटी का नाम मैडॉक्स और छोटे बेटे का नाम ट्रेंट। तो जब ये लोग वैन से रिजॉर्ट पहुंचते हैं तो इनका स्वागत वहां का मैनेजर करता है। Then hotel के एक स्टाफ गाय और प्रिस्का को एक welcome cocktail देती है। मैडॉक्स और ट्रेंट रिजॉर्ट में इधर उधर दौड़ने भागने लगते हैं जो कि बच्चों का काम ही होता है। और यहाँ इनकी मुलाकात एक इडलिब नाम के बच्चे से होती है जो कि होटल मैनेजर का ही भतीजा था। खैर, ये फैमिली अपने रूम पे आती है जहां हमें पता लगता है कि गाय इंश्योरेंस कंपनी में एज एन एक्चुअरी काम करता है। वो होते हैं ना जो डेटा और स्टैटिस्टिक्स से रिस्क वगैरह कैलकुलेट करते हैं और लोगों का कितना प्रीमियम बनेगा, उन्हीं लोगों को एक्चुअरी बोला जाता है। वहीं प्रिस्का म्यूजियम में काम करती है। इन दोनों की रिलेशनशिप कुछ ठीक नहीं चल रही, इनफैक्ट दोनों डिवोर्स लेने वाले हैं। इसीलिए बच्चों को इस बड़े डिसीजन के बारे में बताने से पहले ये लोग एज अ फैमिली एक फॉरेन ट्रॉपिकल रिजॉर्ट ट्रिप करने आए हैं। खैर, तो थोड़ी देर बाद बच्चे बीच रिजॉर्ट पे खेलने लगते हैं और यहाँ ट्रेंट की इडलिब से अच्छी दोस्ती हो जाती है। ये दोनों एक अजीब सा गेम खेल रहे थे जहां वो सभी बड़े लोगों से उनका नाम और प्रोफेशन पूछ रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, वहां रिजॉर्ट पे एक बंदी शेफ थी, एक बंदा कॉप था, एक और लड़की डांसर थी इत्यादि। खेलते खेलते इडलिब एक अजीब बात बोलता है कि उसका कोई दोस्त नहीं है और ऐसे में ट्रेंट कहता है कि मैं हूं ना तुम्हारा दोस्त। अब उस रात होटल में गाय और प्रिस्का लड़ने लग जाते हैं और पेरेंट्स को लड़ता सुन मैडॉक्स और ट्रेंट डरे नजर आते हैं। इनकी लड़ाई के दौरान हम व्यूअर समझ पाते हैं कि प्रिस्का को एक छोटा सा ओवेरियन ट्यूमर है। यहाँ एक और नोटवर्दी चीज ये थी कि एडलिब ट्रेंट को एक सीक्रेट मैसेज लिख के दिया था जिसे डिकोड करके ही पढ़ा जा सकता है और एडलिब इन्हें डिकोड करने का की भी दिया था जिसमें क्लियर था कि कौन सा सिंबल कौन से अल्फाबेट को डिनोट करता है। एनीवेज, यहाँ से सीन चेंज होता है जहां हम अर्ली मॉर्निंग टाइम बीच पे एक लड़का और लड़की को देखते हैं। लड़की अपने कपड़े उतार के स्विमिंग करने जाती है और ये लड़का उस लड़की को घूरे जा रहा था। Coming back to hotel, well वहां ब्रेकफास्ट का टाइम हो चुका था और कैपा फैमिली भी ब्रेकफास्ट करने आते हैं। होटल का मैनेजर इनसे आकर कहता है कि यहाँ से थोड़ी दूर एक प्राइवेट बीच है जो कि बहुत ही खूबसूरत है, like once in a lifetime experience. तो आप लोग वहां जरूर जाओ, मैं आपकी फैमिली के लिए होटल की तरफ से वैन अरेंज करवा दूंगा। Now Kappa family obviously इसके लिए अग्री कर जाते हैं। ऑल्दो एज अ व्यूअर हम एक अजीब चीज नोटिस करते हैं कि मैनेजर अपने भतीजे इडलिब को ट्रेंट और फैमिली से दूर रहने कहता है। अब ब्रेकफास्ट के दौरान ही हम एक और फैमिली से इंट्रोड्यूस होते हैं जिसमें 4 लोग थे। यहाँ हस्बैंड का नाम चार्ल्स था जो कि एक सर्जन था। उसकी बीवी का नाम क्रिस्टल था जो कि अपने ब्यूटी को लेकर थोड़ा ऑब्सेस थी और उसे हाइपोकैल्सेमिया था, यानी शरीर में भारी मात्रा में कैल्शियम की कमी। इस वजह से उसे कैल्शियम टैबलेट्स या फिर कैल्शियम रिच फूड लेना पड़ता था। Then इनकी छोटी सी बेटी का नाम कारा था और फाइनली चार्ल्स की मां भी इनके साथ थी जिनका नाम एग्नेस था। अब मैं आपको इस फैमिली के बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कैपा फैमिली के साथ ये चारों भी होटल वैन से उस प्राइवेट ब्यूटीफुल बीच पे जाने वाले थे। खैर, इनके जाने से पहले यहाँ रिजॉर्ट में एक हादसा होता है जहां पेट्रिशिया नामक एक टूरिस्ट लेडी को एकदम से मिर्गी के दौरे पड़ने लगते हैं। पेट्रिशिया का हस्बैंड जरिन तुरंत उसे संभालता है और यहाँ हम जान पाते हैं कि पेट्रिशिया को ऐसे दौरे अक्सर आते हैं क्योंकि उसे एपिलेप्टिक सीजर की बीमारी है। Now coming to Jarin, well by profession वो एक नर्स है और अब चार्ल्स जो कि एक सर्जन है वो भी पेट्रिशिया को संभालता है और कुछ ही सेकंड्स बाद पेट्रिशिया वापस से नॉर्मल हो जाती है। खैर, यहाँ से वैन ड्राइवर चार्ल्स और गाय के फैमिली को वैन से उस बीच तक लेकर जाता है और अगेन यहाँ हम व्यूअर्स कुछ अजीब बातें नोटिस करते हैं। लाइक ड्राइवर इनसे स्पेसिफिकली कहता है कि इन्हें अपना पासपोर्ट रूम के सेफ में ही छोड़ के आना है। मोर ओवर इन्हें इस बीच के बारे में किसी को नहीं बताना था। इनफैक्ट जब ये लोग बीच के करीब पहुंच जाते हैं तो ड्राइवर इन्हें चल के आगे जाने कहता है और खुद नहीं आता। इसके अलावा ड्राइवर इन लोगों को एक्सेस में खाना देता है, लाइक बहुत ज्यादा। साथ ही वो कहता है कि आप लोग कॉल करोगे तो मैं आपको पिक करने आ जाऊंगा या फिर 5 बजे शाम को मैं एनीवेज आ जाऊंगा। गाय और चार्ल्स की फैमिली एक केव जैसे एरिया से होकर बीच तक पहुंचते हैं जो कि वाकई में काफी सुंदर सा था। यहाँ बीच में हम पहले से एक इंसान को देख पाते हैं जो कि वही आदमी है जिसे हम एक कट सीन में एक लड़की के साथ बीच पे देखे थे, वही लड़की जो कि कपड़े उतारकर स्विम करने गई थी। इस इंसान को बीच पे देख चार्ल्स थोड़ा अनकंफर्टेबल फील करता है फॉर सम रीजन। तो इसके बाद सभी लोग बीच पे मजे करने लगते हैं और मैडस ध्यान देती है कि वो जो अकेला इंसान है ना वो एक्चुअली में एक फेमस रैपर है नेम्ड मिड साइड सेडान। जी हाँ दोस्तों, मैडक्स तुरंत उससे मिलना चाहती थी लेकिन गाय उसे समझाता है कि भले वो सेलिब्रिटी है लेकिन वो एंजॉय करने वेकेशन पे आया है तो उसे डिस्टर्ब मत करो। खैर, मैडक्स, ट्रेंट और कारा पानी में खेलने लगते हैं जब ट्रेंट नोटिस करता है कि यहाँ के पानी में एक भी मछली नहीं दिख रही थी। उसी मोमेंट ट्रेंट को पानी में एकदम से एक मृत शरीर फ्लोट होता हुआ दिखता है और वो चिल्लाकर सबको बुलाता है। सभी लोग इस शरीर को पानी से निकालते हैं जो कि किसी औरत की थी। एज अ व्यूअर हम क्लियरली समझ पाते हैं कि ये वही लेडी है जो कि मिड साइड सेडान के साथ थी। तभी अचानक सेडान के नाक से अचानक खून निकलने लग गया था और ऐसे में चार्ल्स को सेडान पे ही शक होता है। चार्ल्स का मानना था कि सेडान इस लड़की को मार के समुद्र में फेंक दिया होगा और उसी हाथापाई में सेडान को चोट लगी होगी, तभी तो उसके नाक से खून निकल रहा है। इस बात पर सेडान का कहना था कि ये लड़की मेरे साथ जरूर थी लेकिन वो स्विम करने गई थी और अचानक अभी उसकी लाश मुझे भी मिल रही है। मोरओवर मेरे नाक से पिछले कुछ घंटों से ही खून निकल रहा है and I don't know why. सभी लोग होटल को कॉल करने का सोचते हैं लेकिन किसी के फोन में बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं था। तभी इस बीच पे एक और कपल आते हैं और ये थे none other than Patricia and Zareen. इन्हें आता देख सभी लोग पूछते हैं कि होटल स्टाफ ही तुम्हें छोड़े हैं ना यहाँ, तो वो बाहर ही होंगे, हमें उनसे तुरंत मिलना है। लेकिन जरीन कहता है कि वो लोग तो इन्हें ड्रॉप करके तुरंत निकल लिए। तभी क्रिस्टल घबराते हुए चार्ल्स से कहती है कि उसकी माँ एग्नेस की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। चार्ल्स एग्नेस को देखने जाता है, वहीं जरीन केव से होते हुए बीच से बाहर निकलने का सोचता है ताकि वो कैसे भी होटल से कांटेक्ट कर सके। बट टू जरीन सरप्राइज उसे केव्स में एकदम जोर का सरदर्द होता है, मानो वो किसी हाई प्रेशर एनवायरनमेंट से लो प्रेशर एनवायरनमेंट में जा रहा हो, और इससे वो बेहोश हो जाता है। एंड जब उसकी आंखें खुलती है तो वो खुद को बीच पे पाता है। दूसरी तरफ एग्नेस ऐसे एक्ट कर रही थी मानो वो एकदम बीमार हो, और वो चार्ल्स से कहती है कि बेटा तुम प्रेशर मत लो और बीच पे इन लोगों की मदद करो। तभी हम प्रिस्का को भी फ्रीक आउट करते देखते हैं, जो कह रही थी कि उसके बच्चे ट्रेंट और मैडॉक्स के साथ कुछ तो प्रॉब्लम है, उन्हें किसी तरह का एलर्जिक रिएक्शन हुआ है। अब इससे पहले चार्ल्स प्रिस्का के बच्चों को चेक करने जाता, उसकी मां की सांसें रुक जाती है। जी हाँ दोस्तों, चार्ल्स की मां समहाउ मर चुकी है और चार्ल्स अब फ्रीक आउट करने लग गया था। दूसरी तरफ मैडॉक्स और ट्रेंट जरीन और पेट्रिशिया से बात कर रहे थे, जहां खेल खेल में जरीन गेस करता है कि ट्रेंट 11 साल का होगा, लेकिन ट्रेंट कहता है मैं तो सिर्फ 6 साल का हूं। Now this was weird. और तभी वहां गाय और प्रिस्का भी आते हैं और वो अपने बच्चों को पहचान ही नहीं पाते। जी हाँ दोस्तों, समहाउ ट्रेंट और मैडॉक्स एकदम जल्दी एज कर गए थे और उनका शरीर भी उसी हिसाब से डेवलप हो गया था। इस पॉइंट पे सभी लोग फ्रीक आउट कर रहे थे और वो सभी ग्रुप बनाकर यहां से निकलने का सोचते हैं, लेकिन जैसे ही केव्स में जाओ सर पे एकदम जोर का प्रेशर पड़ता है, जिससे लोग बेहोश हो जाते थे और होश में आने पे सभी खुद को वापस बीच पे ही पाते हैं। अब इस पॉइंट पे चार्ल्स सबसे ज्यादा अजीब बिहेव करने लग गया था और उसे मिड साइज्ड सेडन से कुछ तो प्रॉब्लम था ऑलरेडी, और maybe because of Charles mental issue, इसलिए वो सेडन के चेहरे पे चाकू से हमला कर देता है। But to a surprise sedan का घाव कुछ ही सेकंड्स में भर जाता है, ऑल्दो स्कार मार्क जरूर आ गया था। यहाँ सेडन कहता है कि यार तुम लोग मुझ पर क्यों शक कर रहे हो, मैं एक रैपर हूं और मुझे हेमोफीलिया है, यानी एक ऐसी बीमारी जिसमें ब्लड जल्दी क्लॉट नहीं होता। मेरे साथ जो लड़की थी उसको भी सेम बीमारी थी, इसलिए हम लोग वाइब किए थे, यहाँ वेकेशन पे आए थे, रैप्स कर रहे थे अपने मेडिकल कंडीशन पे। एंड then अचानक वो लड़की तैरने गई और डूब कर मारी गई। मेरा उसके कत्ल में कोई हाथ नहीं है। यहाँ हमें सेडन का रियल नेम भी पता लगता है which was Brendan, लेकिन हम उसे सेडन ही कहेंगे क्योंकि वो नाम ज्यादा सुनने में कैची है। खैर लोगों को पता नहीं चल रहा था कि यहाँ हो क्या रहा है और सभी अब इस बीच से बाहर जाने का रास्ता ढूंढ रहे थे। इनके दिमाग में सिर्फ एक ही उपाय था और वो ये कि इन्हें तैर के दूसरे साइड जाना होगा, ऑल्दो समुद्री लहर के खिलाफ तैरना बहुत मुश्किल है। इस पॉइंट पे पैट्रिशिया सबको बुलाती है और अपने अपने इश्यूज डिस्कस करने कहती है, क्योंकि वो एक साइकोलॉजिस्ट थी और उसके हिसाब से ये सब मास हिस्टेरिया के कारण हो रहा है। लेकिन तभी अचानक से प्रिस्का ऐसे बेहोश होती है मानो उसे किसी तरह की बीमारी हो गई हो। चार्ल्स फील करता है कि प्रिस्का के पेट वाला ट्यूमर काफी बड़ा हो चुका है एंड this was impossible, क्योंकि कुछ ही दिन पहले तो उसका ट्यूमर डिस्कवर हुआ था जो कि सिर्फ 3 सेंटीमीटर का था। ऐसे में गाय डिसीजन लेता है कि प्रिस्का का यहीं ऑपरेशन करके ट्यूमर निकालना होगा वरना वो मारी जाएगी। चार्ल्स प्रिस्का का ऑपरेशन करने के लिए उसका पेट काटता है, लेकिन ये घाव भी सेकंड्स में भर जाता है। ऐसे में ये लोग पेट को कट करके ओपनिंग को उंगलियों से होल्ड करते हैं और फिर प्रिस्का का बड़ा सा ट्यूमर निकाल देते हैं। इसके बाद तो पेट का कट अपने आप ही हील भी हो जाता है और प्रिस्का को होश भी आ जाता है, जहां अब वो बेटर फील कर रही थी। ना उस पूरे ऑपरेशन प्रोसेस को देख के सभी शॉक में थे ही, लेकिन स्पेशली चार्ल्स अजीब बातें बोलने लग गया था। लाइक जैक निकलसन और मार्लिन ब्रांडो एक साथ किसी फिल्म में थे और उस फिल्म का नाम क्या था। I know ये बात सुनने में अजीब लग रही होगी, लेकिन हम भी समझ पाते हैं कि चार्ल्स मेंटली स्टेबल नहीं है, मोस्ट प्रोबेबली वो स्किज़ोफ्रेनिक है। खैर, इस घटना के बाद सेडान जब उस लड़की के मृत शरीर को चेक करने जाता है तो वो शरीर ऑलरेडी डिकम्पोज हो चुका था और वहां सिर्फ कंकाल बचा था। जब सभी लोग ये देखते हैं तो फाइनली इनका दिमाग थोड़ा चलना शुरू होता है। ये लोग डिड्यूस करते हैं कि समहाउ इस आइलैंड पे हर लिविंग थिंग जल्दी जल्दी एज हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ का हर आधा घंटा एक इंसान को लगभग 1 साल एज कर देता है, जिस वजह से इनके घाव जल्दी हील हो रहे हैं। Then Agnes बूढ़ी होकर मारी गई, ये शरीर डिकम्पोज हो गया इतना जल्दी इत्यादि। शायद यही वजह हो सकती है कि इनके बच्चे इतना ज्यादा खा रहे हैं क्योंकि उनके रैपिडली ग्रोइंग शरीर को उतना खुराक चाहिए और इसीलिए शायद इन्हें ड्राइवर ढेर सारा फूड भी दिया था। इससे एक और बात क्लियर हो रही थी कि होटल वाले स्पेसिफिकली इन लोगों को यहाँ फंसाए हैं। अब क्यों फंसाए हैं वो तो हमें आगे पता चलेगा। सभी लोग दिमाग लगाते हैं कि यहाँ वो एक दिन भी रह गए तो ऑलमोस्ट 50 साल एज कर जाएंगे, यानी बड़े सारे लोग तो पक्का मारे जाएंगे। मोरओवर ये लोग यहाँ से बाहर नहीं निकल पा रहे थे क्योंकि it's like going from a very high pressure water environment to low pressure place. तो इन्हें सर में दर्द होता था, चक्कर आ जाता था और ये वापस बीच पे ही आ जाते थे। बेसिकली ये लोग यहाँ बुरी तरह फंस चुके हैं। दूसरी तरफ कारा और ट्रेंट बड़े हो रहे थे और अब वो एक दूसरे की तरफ फिजिकली अट्रैक्टेड थे। ऐसे में ये लोग इंटीमेट होते हैं और अगले ही क्षण कारा प्रेग्नेंट भी थी। जी हाँ दोस्तों, सभी लोग कारा को प्रेग्नेंट देख फ्रीक आउट करते हैं और कुछ ही देर में कारा बच्चा भी डिलीवर कर देती है। ऑल्दो ये बच्चा सर्वाइव नहीं कर पाता क्योंकि इस एनवायरनमेंट में बच्चा इतना फास्ट ग्रो होता है कि उसे प्रॉपर अटेंशन, केयर या न्यूट्रिशन नहीं मिल पाया। अब इस इंसिडेंट के बाद सभी ब्रेक डाउन करने लग जाते हैं और चार्ल्स का दिमागी संतुलन पूरी तरह से बिगड़ चुका था। वो एकदम वॉयलेंट होने लग गया था और उसको ऐसा देख क्रिस्टल भी टूट जाती है। क्रिस्टल अब पहले जैसी खूबसूरत नहीं दिख रही थी और वो अपने एक पुराने लवर गुइसेपे को याद करने लगती है। क्रिस्टल बताती है कि वो अपने पुराने लवर गुइसेपे को इसलिए छोड़ दी थी क्योंकि वो अच्छा नहीं दिखता था। खैर, दूसरी ओर चार्ल्स एकदम से सेडान पे चाकू से हमला करके उसे जान से मार डालता है। गाय चार्ल्स के हाथ से स्लोली चाकू ले लेता है और हम चार्ल्स को कंप्लीटली अनस्टेबल देखते हैं। अब जरीन प्लान करता है कि वो समुद्र में स्विम करके उस पार जाएगा, then help लेकर आएगा। सब लोग जरीन को मना करते हैं लेकिन जरीन कहता है कि वो स्विम टीम में रह चुका है तो वो स्विम कर पाएगा। नाउ जरीन के जाने के बाद सभी लोग आपस में बात करते हैं और वो सभी नोटिस करते हैं कि इन सब की फैमिली में एक चीज कॉमन है, वो ये कि सभी के परिवार में कोई ना कोई किसी तरह के मेजर बीमारी के साथ जूझ रहा था। लाइक चार्ल्स मेंटली ओके नहीं था, प्रिस्का को ट्यूमर था, पेट्रिशिया को सीजर्स आते थे, सेडान का ब्लड क्लॉटिंग का इश्यू था, क्रिस्टल को हाइपोकैल्सीमिया है इत्यादि। यानी कि इन सभी को इनके मेडिकल कंडीशन के कारण चुना गया है। इनफैक्ट सोचने पे सभी अग्री करते हैं कि इनको इस वेकेशन के बारे में किसी पैम्फलेट, ऑफर या टारगेटेड एडवर्टाइजिंग से ही पता लगा था। This proved कि ये लोग हैंड पिक्ड थे और यहाँ कुछ तो एक्सपेरिमेंट चल रहा है और ये लोग ही उसके लिए चुने गए हैं। इस पॉइंट पे ट्रेंट भी नोटिस करता है कि दूर वाले पहाड़ से लाइट रिफ्लेक्ट कर रहा था, यानी वहां कोई तो कैमरास लगाए इन पे नजर रख रहा है। अब इतना कुछ पता लगने के बाद भी ये लोग बेबस थे क्योंकि ना तो ये यहाँ से बाहर जा सकते थे ना ही कुछ और कर सकते थे। तो इसके बाद मैडक्स अपने मॉम को कन्फ्रंट करती है कि वो गाय के साथ इसलिए डिवोर्स लेना चाहते हैं क्योंकि उनका किसी और के साथ चक्कर चल रहा है। प्रिस्का अग्री करती है और वो कहती है कि जब उन्हें ट्यूमर का पता लगा तब वो फ्रीक आउट कर गई थी और ऐसे में उन्हें लग रहा था कि वो भी एक दिन मारी ही जाएंगी बहुत जल्द, तो इसीलिए उन्होंने अफेयर शुरू कर दिया। लेकिन अब वो बेटर फील कर रही हैं एंड she regrets it. ये सब सुनकर मैडॉक्स उदास होकर पानी में जाती है, जहां थोड़ी देर में ही उसे जरिन की लाश तैरती हुई मिलती है। जी हां दोस्तों, जरिन तैरते हुए होश खो दिया होगा, जिसके परिणाम अनुसार वो भी डूबकर मारा गया। धीरे धीरे सबका मनोबल टूटने लग गया था और यहाँ कारा एंड ट्रेंट अपने बच्चे को दफनाते हैं। इसके बाद कारा डिसाइड्स कि वो पत्थरों पर चढ़ के यहाँ से बाहर निकल जाएगी, लेकिन ऊपर जाने के बाद एज एक्सपेक्टेड वो बेहोश होती है एंड नीचे गिर के मारी जाती है। कारा के मौत से ट्रेंट एकदम टूट जाता है और उसके परिवार वाले उसको संभालते हैं। वहीं पेट्रिशिया भी अपने पति की तरह तैर के भागने का सोचती है, लेकिन तभी उसे एक खतरनाक सीजर आता है और इसी से वो मारी जाती है। थोड़ी देर बाद गाय को कम दिखने लगता है because of old age, वहीं प्रिस्का को कम सुनाई देने लगता है। एंड अगर हम क्रिस्टल की बात करें तो वो अपने कैल्शियम डिफिशिएंसी की वजह से एकदम फ्रेजाइल हो गई थी और खराब दिखने लगी थी। अब क्योंकि गाय और प्रिस्का बूढ़े होने लग गए थे तो ये दोनों एक दूसरे से सुलह भी कर लेते हैं कि भाई जो हुआ हमारी लाइफ में सो हुआ, अब चंद घंटे हम एक दूसरे के साथ अच्छे से बिताएंगे। प्रिस्का गाय से सॉरी भी कहती है और गाय कहता है कि मुझे पता था कि तुम्हारा अफेयर चल रहा है, लेकिन जो बीत गई सो बात गई, चंद घंटे हमारे जिंदगी के बचे हैं and I want to spend my time with you. दूसरी तरफ ट्रेंट और मैडॉक्स को रेत में कुछ सामान वगैरह मिलता है जो कि यहाँ इनसे पहले आए हुए विक्टिम्स का होगा। इसमें इन्हें एक डायरी मिलती है जो कि किसी ऐसे बंदे का था जिसे साइंस फिक्शन राइटर बनना था। वो बंदा इस जगह को लेके एक थियरी लिखा था जिसके मुताबिक यहाँ का मैग्नेटिज्म डिफरेंट है और यहाँ के जो रॉक्स हैं वो भी अलग तरह के स्पेशल मिनरल से बने हैं। इसी कारण यहाँ लोगों के सेल्स जल्दी एज होने लगते हैं। तो अगर ये लोग किसी तरह के मेटल ट्यूब में घुस के यहाँ से बाहर निकले तो शायद इनका रैपिड एजिंग भी बंद हो जाएगा और ये बेहोश भी नहीं होंगे, जिससे ये इस जगह से निकल पाएंगे। It's just like x ray होता है ना, तो हमारे ऊपर एक शीट रख दिया जाता है ताकि एक्सरेज का हमारे ऊपर असर ना हो। लेकिन सवाल यह है कि इस बीच पे इन्हें मेटल ट्यूब कहां से मिलेगा। यहाँ ट्रेंट एक और चीज कंफर्म कर लेता है कि दूर पहाड़ से इन पे कैमरास की मदद से पक्का कोई नजर रख रहा था, वो भी 24/7। दूसरी तरफ गाय का विजन काफी ब्लर हो चुका है और चार्ल्स पूरी तरह अपना आपा खो चुका है। ऐसे में चार्ल्स गाय पे चाकू से हमला कर देता है, लेकिन गाय के घाव तुरंत भर जा रहे थे। चार्ल्स रुक ही नहीं रहा था और इसीलिए प्रिस्का गाय को बचाने के लिए एक जंग लगे चाकू से चार्ल्स को कट करती है। अब आइडियली ये कट भरना चाहिए था, लेकिन क्योंकि खंजर में जंग लगा था तो चार्ल्स का वुंड सेप्टिक हो जाता है और वो कुछ ही देर में उसके पूरे खून और शरीर में फैल जाता है, यानी कि चार्ल्स को टेटनस जैसा कुछ तो हो गया और वो भी मारा गया। वहीं ट्रेंट और मैडॉक्स केव वाले रास्ते से अंदर जाते हैं जहां क्रिस्टल थी और अब वो एकदम फ्रेजाइल हो चुकी थी। साथ ही वो एकदम अजीब दिख रही थी और वो इसी गम में एकदम टूट चुकी थी। ऐसे में वो पत्थर से ट्रेंट और मैडॉक्स पे हमला करने लगती है ये कह के कि मुझे मत देखो, लेकिन कैल्शियम वाली बीमारी के कारण उसका शरीर इतना फ्रेजाइल हो चुका था कि उसकी हड्डी शीशे की तरह टूटने लगी थी। जो पत्थर वो उठा रही थी वो उसके ऊपर ही गिर जा रहा था और इससे उसका हाथ पैर टूट रहा था। धीरे धीरे उसके रेंगने से भी उसका पूरा शरीर मुड़ने लग गया था, टूटने लग गया था और ऐसे में वो अजीब से हालत में मारी जाती है। सो now इस पॉइंट पे बीच में सिर्फ कापा परिवार के चारों लोग बचे थे और बाकी सब मारे गए। ये लोग एक जगह बैठते हैं और एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय करते हैं। अपने एंड मोमेंट में गाय और प्रिस्का खुश थे विथ नो रिग्रेट्स और उन्हें मरने तक का गम नहीं था। गाय प्रिस्का से कहता भी है कि फालतू में हम लोग लड़ रहे थे छोटी मोटी बात के लिए, देखो ये बीच कितना सुंदर है और मैं बस तुम्हारे साथ समय बिताना चाहता हूँ। इसके बाद पहले गाय old एज से मारा जाता है और उसके तुरंत बाद प्रिस्का भी मारी जाती है। यहाँ से सीन अगले मॉर्निंग का आता है जहां अब ट्रेंट और मैडॉक्स भी लेट 40s के लग रहे हैं, यानी इनके पास भी अब बस चंद घंटे बचे हैं। ये लोग साथ में सैंड कासल बनाते हैं और कहीं ना कहीं ये लोग अपने फेट को एक्सेप्ट कर लिए थे। इसी बीच ट्रेंट को याद आता है कि इडलिब उसे एक कोडेड मैसेज दिया था जिसे वो अब तक डिकोड नहीं किया है। वो फौरन इडलिब का दिया हुआ पेज लाता है और उसके मैसेज को डिकोड करता है। ये मैसेज था my uncle doesn't like the coral. Message को पढ़ के इनका ध्यान सबसे पहले पानी में थोड़ी दूर पे कोरल्स पे जाता है एंड then Trent को एक आइडिया आता है। ट्रेंट कहता है कि इडलिब भले ही बच्चा है बट स्टिल उसे थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा कि इस जगह पे क्या होता है। उसके अंकल ही एक्सपेरिमेंट करते हैं और वो सुना होगा कि उन्हें कोरल्स नहीं पसंद। अब अंकल को कोरल क्यों नहीं पसंद? वेल, इसके पीछे रीजनिंग ये हो सकता है कि दूर पे जो हम कोरल्स देख रहे हैं पानी में वो पक्का एज ए मेटल ट्यूब काम करता होगा, यानी कि अगर हम तैर के उस कोरल के भीतर से उस पार निकल जाएंगे तो हम शायद बेहोश भी ना हो और हम बच भी जाएंगे। अब इस आइडिया को ट्राई करने में इन्हें कोई दिक्कत नहीं था क्योंकि ऐसे भी कुछ घंटे में तो ये मरने ही वाले थे। बस फिर क्या था, दोनों भाई बहन तैरते हुए उस कोरल तक पहुंचते हैं और फिर लंबी सांस लेके कोरल के भीतर से तैर के जाने लगते हैं। लेकिन वहां अंदर मैडॉक्स का कपड़ा एक कोरल में फंस जाता है और मैडॉक्स को बचाने के चक्कर में ट्रेंट भी वहीं अटक जाता है। मीनवाइल हम दूर पहाड़ पे उसी ड्राइवर को देखते हैं जो कि दूरबीन से इन पे नजर रखे हुए था। वो कुछ देर के लिए चेक करता रहता है लेकिन ये दोनों पानी से बाहर नहीं आते। ऐसे में ड्राइवर डिड्यूसेस कि दोनों मारे गए हैं और वो फोन करके अपने बॉस से कहता है कि मैं तो डर ही गया था कि कहीं दोनों कोरल पार करके बाहर ना निकल जाए, लेकिन दोनों डूब चुके हैं और इससे पहले भी एक बंदा ऐसा ट्राई किया था लेकिन वो भी डूब के मारा गया था। यहाँ शायद उस बंदे की बात हो रही होगी जिसने डायरी में सब कुछ लिखा था। खैर तो ये ड्राइवर कहता है कि हमारा ट्रायल 73 खत्म होता है, सारे ऑब्जर्वेशंस हो गए हैं, मैं सारा डेटा और ड्राइव्स लेके बेस पे जल्दी ही रिपोर्ट करता हूँ। ये सब सुन के हम ये समझ पाते हैं कि ये ड्राइवर जिसका असली नाम थियो है वो किसी तरह का साइंटिस्ट है। थियो वैन लेके एक लैब जैसी जगह पे जाता है जहां कई साइंटिस्ट वगैरह काम कर रहे थे और ये एक फार्मास्यूटिकल लैब था। इस फार्मा कंपनी का नाम था वॉरेन एंड वॉरेन, जो कि कई तरह की बीमारी के लिए दवा और वैक्सीन बना रहे थे। इस पॉइंट पे लैब में वही होटल मैनेजर आता है जो कि एक्चुअली में इन सबका बॉस था और यहाँ हमें सब कुछ रिवील किया जाता है। दरअसल ये बीच हमारे पृथ्वी का एक यूनिक जगह था जिसके बारे में वॉरेन एंड वॉरेन कंपनी वालों को पता चला। ये लोग दवा और वैक्सीन बनाते हैं फॉर डिफरेंट डिजीजेस, लेकिन उन वैक्सीन के ह्यूमन टेस्टिंग में सालों लग जाते हैं to check its efficiency and side effects. इसलिए ये लोग अलग अलग तरह की बीमारी से ग्रसित लोगों को यहाँ लाते हैं, then अपने कॉकटेल के जरिए इनके अंदर अपना ट्रायल वाला दवा डालते हैं एंड then subjects को बीच पे छोड़ दिया जाता है जहां वो लोग एक ही दिन में पूरा लाइफ जी लेते हैं। यानी एक ही दिन में इस कंपनी के वैक्सीन का ट्रायल भी हो जाता है जिसके लिए आइडियली 10 को लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल इस टेस्ट 73 में भी इन्हें एक सक्सेस मिला और वो ये कि पट्रिशिया को दी गई दवा काम कर गई। अगर आपको याद हो तो पट्रिशिया को बहुत फ्रीक्वेंटली सीजर्स आते थे, लेकिन बीच पे उसे 8 घंटे और 17 मिनट्स तक सीजर नहीं आए, यानी रियल लाइफ टाइम में 16.5 इयर्स तक उसको सीजर्स नहीं आया। This proves कि इनका जो दवा है फॉर सीजर्स और एपिलेप्सी वो मस्त काम कर रहा है और अब ये लोग इसका मास प्रोडक्शन करके बेच सकते हैं। इन्होंने लिटरली एपिलेप्सी को ठीक करने का दवा बना लिया था। इनका मानना था कि ये लोग कुछ चंद लोगों को मार के लाखों करोड़ लोगों को बचाते हैं, तो इनका काम बढ़िया है। खैर तो इसके बाद हमें पता लगता है कि इनके अगले कुछ गेस्ट्स आने वाले हैं, यानी इनका टेस्ट 74 शुरू होने वाला है। यहाँ एक साइंटिस्ट बॉस से कहता है कि मे बी हमें मेंटल हेल्थ वाले लोगों को अभी नहीं लाना चाहिए, क्योंकि टेस्ट 73 में चार्ल्स सेडन को मार दिया, जिससे हमें ब्लड क्लॉटिंग वाले दवा का ढेर सारा डेटा नहीं मिल पाया, क्योंकि जिस बंदे को बीमारी था वही मर गया। यह सुनकर बॉस कहता है कि यह सब फालतू रूल नहीं आएगा और अगर तुम्हें ऐसा रूल कुछ चाहिए तो फॉर्म भर के वॉरेन एंड वॉरेन कंपनी को भेज दो। खैर इसके बाद बॉस वापस से एज होटल मैनेजर अपने होटल पे जाता है और यहाँ वो इडलिब से कहता है कि तुम फालतू में सभी लोगों से दोस्ती मत करो, मैं बताऊंगा किससे करना है, क्योंकि कुछ लोग जो यहाँ आते हैं वो वापस कभी तुमसे नहीं मिलेंगे। बेसिकली होटल मैनेजर कह रहा था कि यहाँ पे कुछ लोगों पे मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ, वो मारे जाते हैं, तो तुम उन लोगों से ही दोस्ती करो जो कि नॉर्मल टूरिस्ट हैं। इसके बाद वो अपने नए गेस्ट्स को welcome करने लगता है जो कि उसके नेक्स्ट शिकार होने वाले थे। वही होटल में याद है एक बंदा था जो बाई प्रोफेशन कॉप था। वेल उसके सामने आते हैं ट्रेंट और मैडॉक्स। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों भाई बहन वहां से बच निकले थे और वो कॉप को वही डायरी देते हैं जो कि इन्हें बीच में मिला था। ये डायरी जिस साइंस फिक्शन राइटर बंदे का था वो अपने बैच के विक्टिम्स का नाम वगैरह लिखा था, साथ ही ट्रेंट भी अपने बैच वाले विक्टिम्स को लिख दिया था। वो कॉप से कहता है कि ये सभी लोग मिसिंग होंगे क्योंकि इनका कत्ल हुआ है। इसके बाद ट्रेंट सीधा मैनेजर के पास जाता है जो कि अपने नए गेस्ट को welcome drink देने वाला था। ट्रेंट उनका ड्रिंक गिरा के कहता है कि ये लोग जो भी दे रहे हैं वो मत पीना। यहाँ पे रिवील होता है कि जब ट्रेंट और मैडॉक्स कोरल में फंस गए थे तो ये लोग कपड़ा निकालने के बजाय उस कोरल पीस को ही तोड़ दिए। Then एकदम मरने से पहले ये लोग कोरल क्रॉस कर गए, जहां इन्हें पानी में मछलियां भी दिखने लग गई, यानी वो सेफ एनवायरनमेंट में आ चुके थे। इसके बाद दोनों यहाँ होटल तक आए और यहाँ ये दोनों वॉरेन एंड वॉरेन का सारा पोल खोल दिए। ट्रेंट और मैडॉक्स यहाँ इडलिब को उसका कोडेड नोट देते हैं जिसकी वजह से ये दोनों शायद बच पाए थे। एंड ऑफ कोर्स इडलिब इन्हें नहीं पहचान रहा था। वो कॉप भी इनके द्वारा दिया गया नाम यूएस में चेक करवाता है एंड it was confirmed कि वो सारे लोग मिसिंग हैं, यानी वॉरेन एंड वॉरेन का भांडाफोड़ हो चुका था। तो इसके बाद वहां के सारे एम्प्लॉयज को अरेस्ट किया जाता है और मूवी के अंत में ट्रेंट और मैडॉक्स को हेलीकॉप्टर से घर वापस ले आया जाता है और इन्हें इनकी आंट एयरपोर्ट पे पिक करने वाली थी। ऑल्दो इनकी आंट 40 साल की ही होगी और ये लोग 50 साल के हो चुके हैं। यहीं पे मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी मूवी old की कहानी और अब तक आपको फिल्म की प्लॉट पूरी तरह समझ आ ही गई होगी। यहाँ मैं आपको फिल्म में दिखा गए कुछ और सटल डिटेल्स के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले डिटेल ये कि चार्ल्स की फैमिली के साथ उनका एक कुत्ता भी बीच पे गया था जो कि काफी जल्दी मारा गया। ऑफ कोर्स कारण ये था कि कुत्ते सिर्फ 10-12 साल ही जीते हैं और वो तुरंत एज हो गया होगा। Then अगर आपने नोटिस किया होगा तो इन लोगों के नाखून या बाल उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहे थे क्योंकि वो जगह सिर्फ लिविंग सेल को एज करता है, लेकिन नाखून हेयर्स के बारे में कहा जाता है कि वो डेड सेल्स होते हैं। Then film में जो वो थियो नाम का ड्राइवर था वो M night Shyamalan है, यानी कि फिल्म के डायरेक्टर। Now सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट की वॉरेन एंड वॉरेन कंपनी के बारे में हमें फिल्म के पहले 5 मिनट में ही बता दिया गया था। जी हाँ, जब गाय होटल में आया था तो उसे यहाँ के ब्रोशर में वॉरेन एंड वॉरेन का जिक्र दिखता है। गाय इंश्योरेंस कंपनी में काम करता था, इसलिए वो वॉरेन एंड वॉरेन ड्रग्स के बारे में जानता था। वो कहता है कि इनका दवा और वैक्सीन बहुत मस्त होता है। इनफैक्ट ये लोग अपने क्लाइंट्स को वॉरेन एंड वॉरेन का दवा ही इस्तेमाल करने को रिकमेंड करते हैं ताकि उनका इंश्योरेंस कम हो सके। अब इनका दवा क्यों इतना सटीक होता है इसका कारण तो अब तक हम सब समझ ही गए हैं। Now the last point is कि ये फिल्म सैंडकासल नामक ग्राफिक नोवेल से इंस्पायर्ड है। अब वीडियो को एंड करने से पहले मेरा सवाल आपसे है कि यूं तो ट्रेंट और मैडॉक्स बच गए, अब 50 साल के हो चुके हैं, लेकिन उन्हें रियल लाइफ का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो उन्हें जॉब कैसे मिलेगा, वो सर्वाइव कैसे करेंगे, ये एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है। तो आप लोग मुझे कमेंट्स में इसके बारे में जरूर बताइए कि उनके साथ लाइफ में आगे क्या हो सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, यही थी old movie की कंप्लीट एक्सप्लेनेशन। कमेंट्स में आप लोग मुझे जरूर बताना कि आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसी वीडियोज लाते रहते हैं। पीस।